हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने नमकीन करेले वाली मठरी बनाने जा रही हूँ। तो इसे बनाने के लिए देखिए कि किस तरह से बनाते हैं। ये मैंने आधा किलो मैदा लिया है। इसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे, अजवाइन डालेंगे और ये मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ऑयल डालेंगे। ये मैं ऑलिव ऑयल यूज़ कर रही हूँ। आवश्यकता के हिसाब से डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके। जब ये हाथों में मुट्ठी बंद होने लगेगी तब हम इसमें ऑयल डालना बंद कर देंगे। अभी मेरे को थोड़ा कम लग रहा है तो मैं इसमें थोड़ा सा और ऐड करूँगी और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब ये ऑयल बिल्कुल अच्छे से डल गया है। अब हम इसमें गुनगुने पानी की सहायता से इसका सख्त डो तैयार करेंगे। पानी भी थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, एक साथ ज़्यादा नहीं डालेंगे और अच्छे से मसल मसल कर इसका सख्त डो तैयार कर लेंगे। जिस तरह से मठरी का डो लगाते हैं इसी तरह से इसका डो लगा लेंगे। दोनों हाथों से अच्छे से मिक्स करते हुए। अब ये डो हमारा तैयार हो गया है, लेकिन इसे एक दो मिनट और मसलेंगे। उसके बाद हम इसे पाँच दस मिनट के लिए ढक के रख देंगे। ये मैं करेला स्टाइल बना रही हूँ। दस मिनट हो गई हैं और इसकी मैंने सभी छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ ली हैं छोटे छोटे गोले तोड़ लिए हैं। घी को गर्म होने के लिए रख देंगे। अब हम एक एक करके इन्हें बिल्कुल पतला बेलेंगे। जितना पतला बेल सकते हैं इतना पतला बेल लेंगे। ये मैंने बिल्कुल पतला बेल लिया है। अब हम छुरी की सहायता से इसमें बीच में कट लगाएँगे। साइड से इसमें जुड़ा रहने देंगे, साइड तक लास्ट तक नहीं कट लगाएँगे। अब हम इन्हें अच्छे से रोल कर लेंगे और जो दोनों साइड के कोने हैं इन्हें अच्छे से दबा देंगे। अब ये हमारे करेला स्टाइल मठरी इसी तरह से सभी बेलनी है। अब हम इसी तरह से दूसरी भी बेल लेंगे। इसमें भी इसी तरह से हम बीच में से कट लगाएँगे और फिर और फिर से फोल्ड करेंगे। इसी तरह से बना बनाकर इन सभी को हम एक साथ रख लेंगे। ये मैंने थोड़ी सी बेल कर रख ली है। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। एक एक करके डालेंगे और मीडियम फ्लेम पर अलट पलट करते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। इन्हें हम किसी भी त्यौहार पर या फिर स्नैक्स के तौर पर कभी भी बना सकते हैं और काफ़ी टाइम तक इन्हें हम स्टोर भी करके रख सकते हैं। ये मैंने सिर्फ नमक और अजवाइन के बनाए हैं। आप चाहें तो इसमें और भी मसाले डाल सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से। अलट पलट करते हुए इसी तरह से सेक लेंगे। बाकी के भी इसी तरह से बना के रख लेंगे।
इनका थोड़ा कलर चेंज होने लगा है, लेकिन अभी हमें और क्रिस्पी करनी है। अब ये सिक गए हैं, इन्हें हम बाहर निकालेंगे। दूसरी बार के अब इसी तरह से डाल देंगे, उन्हें भी इसी तरह से अलट पलट करते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। ये हम महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाएगा तब हम इन्हें एयर टाइट कंटेनर में भर के रख देंगे। अब ये भी हमारे सिक गए हैं, इन्हें भी हम बाहर निकाल लेंगे। और जब ये बिल्कुल ठंडे हो जाएंगे तब हम इन्हें एयर टाइट कंटेनर में भर देंगे। अब ये हमारे सभी नमकीन करेला मठरी बनकर तैयार हो गई है। Thank you.